जय श्री गणेश, जय श्री हरि। Grahani चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चैत माह में आने वाले सोमवार को तिसुआ सोमवार कहा जाता है। इसमें जितने भी सोमवार पड़ते हैं, चारों सोमवार को भगवान श्री जगन्नाथ के लिए व्रत किया जाता है। इस व्रत को वही लोग करते हैं जिन्होंने जगन्नाथपुरी में भगवान श्री जगन्नाथ के दर्शन कर लिए होते हैं। इस व्रत को सर्वप्रथम सुदामा जी ने किया था। सबके कष्ट को दूर करने के लिए इस व्रत को सर्वप्रथम कहा जाता है, सुदामा जी ने किया था। और ये चारों सोमवार जो जगन्नाथ जी के कहलाते हैं, इनमें विशेष पूजा अर्चना की जाती है। अगर आप व्रत करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, जिससे भगवान की कृपा दृष्टि सदैव बनी रहती है और घर में धन धान के भंडारे बने रहते हैं। अगर आप व्रत नहीं भी करते हैं तब भी इन कथा का श्रवण करने से भी पूरे साल और जीवन भर हमारे ऊपर भगवान जगन्नाथ जी की कृपा बनी रहती है। तो इस सोमवार में कैसे क्या पूजा विधि विधान है वो आज हम सुनेंगे। और चैत माह के जो नवरात्रि के बाद में आखिरी सोमवार आता है उसका बहुत ज़्यादा महत्व होता है। कहा जाता है कि एक बार सुदामा जी श्री जगन्नाथ धाम गए। रास्ते में उन्हें कई कई लोग परेशान दिखे तो उन्होंने सभी से कहा कि भगवान श्री जगन्नाथ के दरबार में उन्हें सुख के लिए वह विनती करेंगे। सुदामा की श्रद्धा भक्ति देख भगवान रास्ते में ब्राह्मण का रूप में प्रकट हुए। सुदामा ने ब्राह्मण से जगन्नाथ धाम का पता पूछा तो भगवान ने बताया कि उनके पीछे जो आग का गोला है उसमें प्रवेश करने के बाद जगन्नाथपुरी जा सकते हैं। सुदामा आगे आग के गोले में प्रवेश होने के लिए ये बढ़े तो भगवान ने उन्हें साक्षात दर्शन दिए। सुदामा ने रास्ते में मिले पीड़ितों के दुख दूर करने की प्रार्थना की तो भगवान ने उन्हें एक बेत देकर कहा कि जिसे ये बेत मारोगे उसके सभी कष्ट दूर हो जाएंगे। मानता है कि तब से चैत मास में शुक्ल पक्ष शुरू होने पर श्रद्धालु सोमवार को भगवान जगन्नाथ का पूजन अर्चन करते हैं और तिसुआ सोमवार में पहले सोमवार को गुड़ से, दूसरे सोमवार में गुड़ और धनिया से, तीसरे सोमवार में पंचामृत तथा चौथे सोमवार को कच्चा पक्का हर तरह का पकवान बना के भगवान को भोग लगाया जाता है। मानता है कि इन चारों सोमवार पर श्रद्धा के साथ व्रत करने से सभी दुख दूर हो जाते हैं। इस व्रत में टेसू के फूलों से पूजा का विधान है। जो भक्तगण सोमवार का व्रत रहना चाहते हैं, जगन्नाथ जी का सोमवार और उनके तीन सोमवार आगे के निकल चुके हैं, तो वो ऐसा भी कर सकते हैं। जो आखिरी सोमवार है चैत मास का, उसमें आप संपूर्ण भोग भगवान को चढ़ा सकते हैं और अपने घर परिवार के लिए भगवान से वरदान मांग सकते हैं। ऐसा भी करने से भगवान की कृपा दृष्टि सदैव हमारे घर परिवार पति बच्चों पे बनी रहती है। आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा दी हुई जानकारी पसंद आई होगी और जगन्नाथ जी से प्रार्थना है जो भी मेरे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। कमेंट्स में जय जगन्नाथ जी अवश्य लिखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। उनके घर भंडारे सदैव ईश्वर आप भर के रखें। जय जगन्नाथ जी।